नमस्कार, मैं Renu मिश्रा अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आप भी बार-बार SoFa cover ठीक करते करते परेशान हैं तो फिर आपके लिए ना यह वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, क्योंकि आज मैं ऐसे तरीके से ना SoFa cover बनाऊंगी जिससे कि ये इसी में लगभग फिक्स हो जाएगा और आपको बार-बार इसको ठीक नहीं करना पड़ेगा। और इस SoFa cover को बनाने के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा खर्चा करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस केवल एक साड़ी लेनी है आपको, और कोई भी अगर आपके पास पुराना SoFa cover है, अगर SoFa cover नहीं है तो आप इसकी जगह पुराने चादर, बेडशीट वगैरह इस्तेमाल कर सकते हैं। हम सभी के पास ऐसी साड़ी ज़रूर होती है जिसको हम नहीं पहनते हैं, वो बहुत दिन से रखा हुआ है, तो उसको यूज़ करके आप इस तरह से कवर बना सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिया, मेरे पास देखिए पुराना SoFa cover है, थोड़ा सा ये बहुत ज़्यादा पुराना हो गया तो फेड हो गया कलर इसका, एक इसको यूज़ कर रही हूँ, साथ में मैं ले रही हूँ साड़ी। अब आपको क्या करना है कि ना अच्छे से ना साड़ी को आपको इस तरह से फैला लेना है। तो यहाँ पर साड़ी को मैंने फैलाकर फिर उसके ऊपर जो कवर है ना उसको रख लिया। दोनों की जो सीधी साइड है ना वो आपस में मिलाते हुए इस तरह से रखेंगे। तो यहाँ जो SoFa cover है इसका जो उल्टी साइड है ऊपर की तरफ है, ठीक है, और सीधी साइड अंदर की तरफ है। अब इसमें अच्छे से हमें पिन लगा लेना है। पिन लगाने के बाद ना जब आप कटिंग करेंगे ना तो उसके पहले आप एक बार जो SoFa cover के सोफ़ा के ऊपर गद्दी रखी हुई है ना उसको नाप लें और इसको नाप लें, ये ना छोटा नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने नापा था तो मेरे जो गद्दी है सोफ़ा के ऊपर ना उससे ये थोड़ा सा बड़ा ही है, तो इसलिए मैं इसको इस मतलब सेम जैसे है वैसे ही कट कर रही हूँ। आपके पास जो सोफ़ा है उसमें जो गद्दी अगर वो बड़े साइज़ की है ना तो उसके लिए आप SoFa cover की जगह पुरानी बेडशीट का यूज़ करें, जिससे कि उसको लगाने में आसानी रहे। तो यहाँ पर देखिए मैंने अच्छे से पिन लगा लिया है। अब पिन लगाने के बाद इसको इसी शेप में मैं कट कर रही हूँ। थोड़ा सा साड़ी को मैं बढ़ा के ही कट कर रही हूँ। साड़ी को थोड़ा सा बड़ा रखते हुए इस तरह से कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए पूरा कट करने के बाद ना पहले हम यहाँ से सीधा सिलना शुरू करेंगे, नीचे की तरफ इस तरह से सिलते हुए तीन साइड हमें सिलना है, ऊपर की तरफ नहीं सिलना है, ठीक है। तो तीन साइड इसको सिल लेंगे। तो इसी तरह से दूसरा जो कवर है उसको भी हम साड़ी के ऊपर बिछा लेंगे और इसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो एक साड़ी में ये पूरा कवर बन के मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर जो छोटे-छोटे जो कुशन कवर है ना उनके लिए थोड़ा छोटा पड़ा था, तो यहाँ पर बीच में मैंने ज्वाइंट कर दिया है साड़ी को, जिससे कि ये बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं दूसरा साड़ी यूज़ नहीं करना चाहती हूँ क्योंकि ना फिर वो मैचिंग नहीं करेगा आपस में, एक ही साड़ी में सभी को एडजस्ट कर लूँगी। अब इसको सिलाई करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए किनारे से जैसे कि मैंने बताया था ना वैसे इसको सिलना शुरू करेंगे। इस तरह से अच्छे से ना पहले आप फैला लें। अगर आप पिन नहीं है आपके पास ना तो पहले ना कच्ची सिलाई कर लें, सुई धागा से लंबे लंबे टाके लगा लें, उसके बाद सिलाई करें, नहीं तो ना बीच में ना सिकुड़न वगैरह आ जाएगा ना, तो फिर जब इसको सीधा करेंगे ना तो फिनिशिंग अच्छी नहीं रहेगी। तो इसलिए जब इसको आप सीलते हैं ना तो बहुत ही ध्यान से इसको सीलें, अच्छे से फैला कर इसको उसके बाद इसको सिलना शुरू करें, क्योंकि सारी फिनिशिंग इसी सिलाई में ही है। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से थोड़ा बीच तक सिल के अब दूसरी साइड से मैं सिलना शुरू कर रही हूँ।
तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आराम आराम से आप धीरे धीरे इसको सिलिए ताकि कहीं सिकुड़न वगैरह ना आए। तो यहाँ पर देखिए बड़ा वाला सिल गया है। अब जो छोटा छोटा है ना उसको मैं कैसे सिलूँ उसके लिए भी आपको एक बता देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए आपस में मैं यहाँ पर साड़ियों को जॉइंट कर ले रही हूँ, जिससे कि जितना हमें नाप चाहिए उसके बराबर का ये नाप मिल जाए हमें। तो यहाँ पर देखिए दोनों को इस तरह से जोड़ के मैंने एक कवर बना लिया है। अब जो छोटा वाला कवर है ना उसको लेना है और जैसे कि हमने बड़े वाले कवर को ज्वाइंट किया था ना सेम वैसे ही इसको भी पिन वगैरह लगा के आप अच्छे से और फिर ऊपर की तरफ छोड़ते हुए बाकी का जो तीन साइड है ना उसको सिल लें। तो बहुत ईजी है, इस तरह से फैला के आप पिन लगा के ये जो छोटे छोटे कवर हैं इस इनको भी सिल कर तैयार कर लें। तो यहाँ पर देखिए सभी कवर को मैंने सिल कर तैयार कर लिया है। तो अब इसको क्या करना है ना कि इसको सीधा करना है। तो यहाँ पर देखिए सभी रेडी हो गया है, अब इसको सीधा कर लेते हैं। जहाँ से खुला वाला साइड है ऊपर की तरफ ना वहाँ से इसको सीधा कर लेंगे। इसी तरह से जितने भी कवर है ना सबको आपको सीधा कर लेना। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से सीधा करके फैला लेना है। फैलाने के बाद क्या करना है ना कि अच्छे से इसको फैलाकर आप ऊपर की तरफ चाहे तो लेस वगैरह लगा ले। तो यहाँ पर जो साड़ी है ना उसका जो लेस और फॉल मैंने पहले निकाल लिया था। तो यहाँ पर मैं किनारे किनारे ये जो लेस है उसको लगा रही हूँ। आप चाहे तो दूसरे कलर का भी लेस लगा सकते हैं, मैं सेम इसी साड़ी का ही लेस को इसमें लगाकर यूज़ कर रही हूँ। और फिर अगर आपको लेस नहीं लगाना है ना तो ऊपर की तरफ जो तीनों साइड आपने सिलाई की है ना उसके ऊपर एक बार टॉप स्टिच कर ले, मतलब ऊपर से सिलाई कर ले। अब यहाँ जहाँ से हमने ये कवर सिला था वहीं पर से ये जो साड़ी का लेस है उसको लगाना शुरू कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आराम से आपको ना थोड़ा सा जो लेस है ना उसको ढीला रखकर ही सिलना है, बहुत ज़्यादा खींचते हुए नहीं सिलना है। और यहाँ पर देखिए जहाँ पर कोना वगैरह है ना वहाँ पर आपको जो लेस है ना उसमें एक छोटा हल्का सा प्लेट दे के तब उसके बाद सिलना है, जिससे कि इसमें सिकुड़न वगैरह ना आए। तो इस तरह से देखिए आराम से आप रखते हुए और फिर पूरे साड़ी में जहाँ ये सिलाई है ये कवर में वहाँ पर आप लेस लगा लीजिए। तो यहाँ पर जो ऊपर वाला जो कवर है ना उसमें मैं लेस को नहीं लगा रही हूँ, बस नीचे जो बिछाना है ना उसी में ये लेस वगैरह लगा रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही आराम से लगा रही हूँ ताकि मतलब कहीं भी सिकुड़न वगैरह ना आए और अच्छे से फिनिशिंग के साथ ये कंप्लीट हो जाए।
अब यहाँ पर देखिए जैसे इसमें मैंने लेस को लगाया वैसे जो छोटा वाला दो है ना उसमें भी लगा लिया है। और जो बाकी वाला जो कवर है ना ऊपर, वहाँ पर देखिए मैंने ऊपर की तरफ से सिलाई कर ली है, सबके ऊपर एक बार टॉप स्टिच कर लिया जिससे कि अच्छे से बैठ जाए। तो यहाँ पर देखिए अब इसको SofaCover सोफ़ा में मैं लगा के दिखाती हूँ आपको। तो यहाँ पर ऊपर वाली जो गद्दी है इसमें तो लगाना ईजी है क्योंकि ये ना मतलब अलग हो जाता है। तो इसके अंदर इस तरह से जो कवर है उसको पीछे की साइड करते हुए और साड़ी वाला जो हिस्सा है इसको आगे की तरफ करते हुए इसको लगा लेना है। तो ये देखिए अब इस तरह से अगर करेंगे ना, कितना भी बच्चे कूदे उछले तो ये बिल्कुल भी अपनी जगह से हिलने वाला नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ये तो कवर फिक्स हो गया है, लेकिन नीचे के जो वो गद्दी है वो उठने वाली नहीं है, तो उसके ऊपर मैं ऐसे ही दबा के बिछा रही हूँ। फिर भी ना ये देखिए इस तरह से जब इसको दबा के बिछाएंगे ना तब ये भी बिल्कुल इधर उधर हिलेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए ज़्यादातर तो जो SoFa cover होता है उसके ऊपर वाला ही कवर ज़्यादा ख़राब होता है, तो उसको यहाँ पर देखिए मैंने फिक्स कर लिया है। तो ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। सामने से ना ये और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से देखिए बिछा लिया है। बस इसी तरह से जो छोटा वाला जो सोफ़ा है ना उसमें भी मैंने ये कवर लगा लिया है। अगर आपके पास भी इस तरह का सोफ़ा सेट है तो इस तरह का कवर ज़रूर बनाइएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा ये आइडिया और ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर करें, ताकि मैं आप लोगों के साथ और अच्छी अच्छी नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। मेरा ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.